दोस्तो आज में आपको वताने वाली हो एरोमा फेशिल किप्स के बारे में यह है दोस्तो एरोमा मैजिक ब्लॉसम कोचर का यह है आपका सेलोन रिंच यह स्किन ग्लू फेशिल है यह मतलब कि आप कभी भी लगा सकते हो और इसमें सेवन स्टेप्स होते हैं तो इसके बारे में आपको मैं डीटिल्स देदू तो यह जो है यह सेलोन रेंज में इनका यह आपकी त्वचा को लाइटन करता है लाइटन कॉंप्लेक्शन एंड डार्क सेर्कल्स जो आपके चेहरे पे जो भलकी काली जहाईया हो जाती है तो आपकी कॉंप्लेक्शन को डा और जो आखों के नीचे डार्क सरकल्स होता है उनको भी दूर करता है इवन चाउप दस्किन टोन ऑफ दफेस एंड नैठ एरिया और आपकी जो स्किन जो चहरी की स्किन है कहीं काली या कहीं गुरी लग रही है तो वो यह एक वली उसको एक जैसा करता है और आपके चहरी के आपकी नेक के एरिया को तो यह ग्लो करता है आपकी स्किन टोन को एक जैसा बनाता है रिस्टो क्लियर ब्राइट स्किन फिर से आपकी तैचा को दुबारा से ब्राइट स्किन बना देता है और यह सारी स्किन टैप्स के लिए होता है तो देख लीजे आप यह स्किन ग्लो फेशियल है अरोमा मैजिक ब्लासम क्रोचर का इसी के साथ एक दूसरा फेशिल पिड़ी मेरे पास है यह है ब्राइडल ग्लो फेशियल यह ब्राइडल ग्लो फेशियल यह ब्राइडल ग्लो मेंली वहसे तो सभी को यह लगा सकता है बट मेंली जो ब्राइडल से हैं शादी का तो यह मेंली जो ब्राइडल के लिए होता है जिससे कि ब्राइडल को खुचिवत लगना कंपल सरी है तो यह ब्राइडल के लिए है तो उसमें क्या-क्या आपको इसके फायदे मिलेंगे एक तो यह एनहेंस इस नेचरल लू, जो नेचरल लू है आपका स्किन का उसको बढ़ाता है, इंपार्ट सर डेजलिंग रडियंस, आपकी त्वचामी एक अलग सी चमक लाएगा, रिवाइटलाइजेज प्रॉम विथेन, और आपके जो अंदर की खुब सूपती है उसको निखा रहेगा, और ये सभी स्किन टाइप्स के लिए चल जाएगा, तो ये दोस्तों, मैं आपको बताओ, ये ब्राइडर ग्लो फेशिल है, एरोमा मैजिक ब्लॉसम कोचर रींज में, तो इसमें भी सेवन स्टेप्स होते हैं, और इसमें भी सेवन स्टेप्स होते हैं, तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बारी बारी से इन दो फेशल्स के बारे में बताऊंगी